हाई फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू स्टॉक टॉक विट उके जी इस बार हमने मोमेंटम स्टॉक आइडियास पे चर्चा करने के लिए एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेट का चार्ट चुना है तो चलो देखते हैं एवेन्यू सुपरमार्ट का वीकली चार्ट यहाँ प सिग्नल्स दिये हैं तो अगर एगर इंडिकेटर्स वीकली चार्ट में अगर पॉजिटिव सिग्नल्स दे रहे तो स्टॉक में काफी मजबिताई थे ही जा सकती है स्टॉक ने अक्टबर 2018 में 1126 का लो बनाया उसके बाद फोड़ा सा राइज आया और वाकवास करीब करीब 70-80 परसंट का कॉल आ गया फोड़ा सा हाईर बटन बना 1230 में 2019 में उसके बाद यहां आप देख सकते हो यहां से आपका सब एवरेजीज भी अप्टरेंड में आ गये शुपर ट्रेंड भी थोड़ा अप्टरेंड में आ गया और स्टॉक ने यहां से राइज देखे थोड़ा यहां कंसलरेशन किया वापस एक अच्छा खासा राइज आया तो फेबरवारी 2020 में आप देख सकते हो कि 2559 का हाई बना उसके बाद जो फॉल आया यह पूरा राइस का करीब-करीब 30% फॉल गिना जा सकता है और स्टॉक में यहां मार्च 2020 में 1735 का लो बनाया यहां प्टिश देख सकते हो कि यह कंटियूस हायर बॉर्टम से और यह जो यह ट्रेंड लाइन और यह ट्रेंड लाइन आप अगर देखोगे तो एक रेक्टेंगल सा पैटन दिखाई दे रहा है यहां पर यह नोट एक्जेटली बट थोड़ा सा एसेंटिंग ट्राइंगल का पैटन है तो स्टॉक फेबरवारी 2020 से लेके डिसेमर तक स्टॉक एक रेंज में गुमता रहा, एवरेजीस के आगे पीछे स्टॉक का प्राइस गुमता रहा, अभी अभी स्टॉक ने ए फ्राइडे को यह जो पूरा पैटन है उसके पर मूँव देखके 2.802 का हाई बनाए है, स्टॉक के सब इंडिकेटर पॉजिटिव में है, स्टॉक के सब एवरेजीस एक अप्ट्रेंड और पॉजिटिव मोड में है, स्टॉक ने काफी एक फेबरवारी से लेके डिसेमर का कंस्टॉडेशन या एक एक एक्सिमलेशन जोन मुझ भी बोलो, वो उसको एक अच्छा खासा ब्रेकाउट दे दिया है, तो ए सब रिजन्स देखते हुए, हमें लगता है कि आने वाले दिनों में, अवेली सुपरमार्ट्स लिमिटेट जिसका करेंट मार्केट प्राइस 2.790 है, उसका टार्जेट 3100, 4400 और 3700 आ सकता है और अगर यह स्टाक बीच में नीचे आता है, तो उसका बाय एरिया है 2665-2580, 2510, 2450 और 2400 और 2400 और यह स्टाक में तेविस्टो का स्टॉपड़ा सकना जरूरी है Thank you Sabi Registration Number, INH-0000001634, its analysts and associates with regard to, this video hereby solemnly declare and disclose that We do not have any financial interest of any nature in the company. We do not individually or collectively hold 1% or more of the securities of the company. We do not have any other material conflict of interest in the company. We do not act as a market maker in securities of the company. We do not have any directorships or other material relationships with the company. We do not have any personal interests in the securities of the company. We do not have any past significant relationships with the company. We do not have any past significant relationships with the company such as, investment banking or other advisory assignments or intermediate relationships. We are not responsible for the risk associated with the investment or disinvestment decision made on the basis of this video.